प्रोसेसिस में बाढ़ सकते हैं IVF जिसे इंट्रासाइटो प्लासमिक स्पर्म इंजेक्शन IVF में अंडों को स्पर्म के साथ कल्चर किया जाता है और इस प्रोसेस में स्पर्म ही जो अच्छा होता है जिसका केपोबिल्टी अच्छा होता है potential अच्छा होता है वो अंडे के अंदर enter होता है और fertilization का कारण बन सकता है XC में intra-cytoplasmic sperm injection में embryologist एक-एक अंडे के अंदर एक sperm डालेंगे जिसकी वज़े से fertilization होता है और embryo form होता है कभी-कभी IVF में अगर sperm अच्छे quality का नारा जिसमें हरकत या motility ना हो जिसकी आकार अच्छे ना हो जिसके defects बहुत जादा हो उनमें fertilization arrest हो सकता है या embryo बिल्कुल form नहीं हो सकता है ऐसे situations में XC बहुत अच्छा काम करता है और जो embryos form होते हैं वो IVF जितने ही अच्छे होते हैं और success rate भी अच्छा होता है आज हम XC के बारे में जाने की कोशिश करेंगे तो XC बहुत कारणों के लिए किया जाता है पर दो most important कारणों के बारे में मैं आपको बताऊंगी एक तो है poor semen quality semen यानि sperm quality semen में जो sperms होते हैं उसका quality अगर अच्छा ना हो बहुत अच्छे number of embryos form होते हैं जिससे embryologist को आसानी होती है कि कौन सा अच्छा embryo है कौन सा गर्ब के अंदर डालना चाहिए कौन सा अच्छा नी है और किसको discard करना चाहिए तो यह process उन patients के लिए बहुत अच्छा है लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात यह है जिनके sperms नहीं होते हैं जिनको sperms testis में तो तयार हो रहे हैं बट वह बाहर सीमन में नहीं आपा रहे हैं ऐसे patients को अजू स्पर्मिया के शिकार कहते हैं तो अजू स्पर्मिया जब होता है टेस्टिस से हम sperms निकालते हैं surgical extraction कहते हैं बहुत इजी procedure है जिससे sperms को testis से निकाला जाता है और इन sperms को एकसी द्वारा अंडों के अंदर डाला जाता है और जो embryo तयार होते हैं जिनको गर्ब में डालके हम pregnancy के chances बढ़ाते हैं यह process highly skilled embryologist द्वारा किया जाता है उनको इस process में experience होना चाहिए skill होना चाहिए training होना चाहिए तभी यह process उनके द्वारा किया जाता है यह special microscope पे किया जाता है जिसे inverted micromanipulator कहते हैं बहुत बढ़ा यंत्र होता है जो sperm को लगबग 6000 times में magnify कर सकता है तो जब यह magnify होते है sperm उनमें अगर कोई defect हो उनमें कोई tear हो vacule हो hole हो DNA ठीक ना हो size ठीक ना हो उन sperm को avoid करते हुए ना लेते हुए अच्छे sperm को लेकर अंडों में डाला जाता है जैसे आप देख सकते हूं यह कुछ needles हैं इसे स्पेशलाइज्ड लोग ही यह प्रोसेस कर सकते हैं यहां देखिए एक सिंगल लेक को इस नीडल में लिया जा रहा है इस नीडल को एग के अंदर डालते हुए और फिर उसके बाद नीडल धीरे से एक से निकाला जाता है और इन एग्स को जो स्पर्म के साथ हैं अभी उन इंब्रियो ट्रांसफर के लिए यूज किया जाता है सो जैसे मैंने कहा आइवेफ में इक सी जो प्रोसेस है एसे वाले सिच्वेशन में सक्सेसरेट बहुत बढ़ाता है अजूस पर्मिया पेशिंस में या डिने फ्राग्मेंटेशन जादा हो या स्पर्म की क्वालिटी एक्स बहुत कम हो प्रिवियस फेलियर हुआ हो मिस्कैरिज जो रहे हो तो ऐसे केसे में इक सी प्रोसेजर बहुत अच्छा काम करता है इसके बारे में और जानकारी के लिए यह आप आई-वेफ कराना चाह रहे हैं आपके अविशे जीवा फर्टलिटी सेंटर आए थैंक् झाल झाल